Hey guys, welcome to our YouTube channel AIMERS. दोस्तों, आज हम लोग Permanent settlement, जिसको कि Zamindaari System के नाम से भी जानते हैं, उसको पढ़ेंगे। जैसा कि हमने आपको अपनी रैयतवारी महालवारी क्लास में बताया था कि हम NCERT solutions लेके आते हैं। It means कि हम NCERT का कोई भी पर्टिकुलर एक ऐसा टॉपिक लेते हैं जो हमें लगता है कि बच्चों के लिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, जिसको बच्चे समझ नहीं पाते हैं, अगर समझते हैं तो मिक्स मैच कर देते हैं। ठीक है, उसकी हमारी क्लास टू है। क्लास वन में हम लोगों ने रैयतवारी पढ़ा था। ठीक है, मिनट्स का बिल्कुल चैप्टर रहेगा, मिनट्स का टॉपिक है। अगर आप लोग बिल्कुल शांति से एकाग्रता के साथ फुल फोकस्ड होकर वीडियो देखेंगे तो अभी आपको फ्यू मिनट में समझ में आ जाएगा कि Permanent settlement, जिसको कि हम Zamindaari System भी कहते हैं, वो क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे वीडियो को। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट और Basic पॉइंट जो बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं, जमींदार सिस्टम को ही Permanent settlement के नाम से जाना जाता है। जब Zamindaari System इंट्रोड्यूस कराया गया था तो उसको ये कह के इंट्रोड्यूस कराया गया था कि अब यही Permanent settlement है, मीन्स अब यही सेटलमेंट रहेगा, वो परमानेंट कर दिया गया था। Zamindaari System को लॉर्ड कॉर्नवालिस ने 1793 में इंट्रोड्यूस कराया था। आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, वरना पीडीएफ के लिए आप लोग मुझे मेरे Instagram channel AIMERS, otherwise description में दी हुई लिंक के जरिए आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां आपको पीडीएफ मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो लैंग्वेज का प्रॉब्लम जहाँ तक है आप लोगों को हो सकता है, तो परेशान होने की बात नहीं है, वीडियो बिल्कुल शुद्ध हिंदी में रहेगा। ठीक है, land revenue was collected from the farmer by the intermediary is known as zamindar. Farmer और स्टेट के बीच में अब एक बंदा आ गया था जिसको कि जमींदार के नाम से जानते हैं। पहले हमने देख लिया था कि फार्मर जो है वो डायरेक्ट स्टेट को अपना टैक्स जो है, लैंड रेवेन्यू जो है वो दे रहा है, लेकिन अब बीच में जमींदार आ गया। आप इसको बिल्कुल शॉर्ट तरीके से समझेंगे तो फार्मर, जमींदार and then state, state कह लीजिए या फिर इसको गवर्नर कह लीजिए, गवर्नमेंट कह लीजिए। ठीक है, Permanent settlement में जो लैंड रेवेन्यू है वो जमींदार कलेक्ट, कलेक्ट करेंगे, इकट्ठा करेंगे फार्मर से। बिल्कुल यही है सिर्फ Permanent settlement. Permanent settlement बस इतना सा है। ऑल राइट, आगे बढ़ेंगे तो जो शेयर होगा, जो जितना भी जमींदार जो है वो लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करेगी, उसका दस बट्टे ग्यारह भाग जो है वो स्टेट ऑफ द गवर्नमेंट के पास जाएगा। ठीक है, और बचा हुआ किसके पास रहेगा, जमींदार के पास रहेगा। ये भी आपको याद रखना है। मान लीजिए कि जमींदार ने पूरा का पूरा सौ प्रतिशत रेवेन्यू इकट्ठा कर लिया, तो इसका दस बट्टे ग्यारह भाग जो होगा वो जाएगा गवर्नमेंट के पास, और उसका जितना बच जाएगा वो जाएगा जमींदार के पास। ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो दोस्तों, जब Permanent settlement हुआ था तो एक एग्रीमेंट हुआ था, और इस एग्रीमेंट के थ्रू जमींदार को लैंड ओनर बना दिया गया था। लैंड किसी फार्मर का ही है, लेकिन उसको जो ओन कर रहा है, उसका जो ओनर है, उसकी जो देख रेख कर रहा है, उस पर जो नज़र रख रहा है, वो एक जमींदार है। ठीक है, तो जमींदार को Permanent settlement के थ्रू लैंड का ओनर मानने लगा, मानने जाना लगा था। ठीक है, जमींदार को बिल्कुल इंडिपेंडेंट छोड़ दिया गया था in the internal affairs of their respective district. मान लीजिए कोई फार्मर है, ठीक है, और ये जमींदार के रिलेटिव हैं, अब इनका जो फसल है वो अच्छा नहीं हुआ या बर्बाद हो गया, तो अब ये इनसे पैसा लेते हैं, नहीं लेते हैं, ये खुद से पैसा ले रहे हैं, ये ब्याज में दे रहे हैं, इन्होंने इनको अपना खेत दे दिया, एक्स वाई जेड इनके बीच में जो भी ट्रीटी हुई है उससे गवर्नमेंट को कोई मतलब नहीं है, ये इनका इंटरनल अफेयर है और इस पर जमींदार बिल्कुल फ्री है। ऑल राइट, चलिए आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िए। There were given instructions, they were given instruction to pay nine eighty nine percent of the annual revenue the state and were permitted to enjoy eleven percent of the revenue as their share. जमींदार क्या करेंगे, अभी जैसे कि मैंने आपको बताया जमींदार क्या कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए पूरा हंड्रेड परसेंट का रेवेन्यू कलेक्ट हुआ है तो उसका एट्टी नाइन परसेंट यानी कि बिग अमाउंट, अंग्रेज स्टार्टिंग से ही बहुत चालाक थे, उन्होंने क्या किया, बिग अमाउंट जा रहा है किसके पास, स्टेट के पास, और ग्यारह परसेंट कौन एंजॉय कर रहा है, जमींदार, ठीक है। जमींदार भी खुश है और अंग्रेज़ तो खुश है ही है। जमींदार इसलिए खुश है कि उसको पैसा मिल रहा है, उस पैसे को वो उन्हीं फार्मर्स पे लगा के वो उनसे वसूली कर रहा है और ज़्यादा ले रहा है, ठीक है। वो पैसा उनको ब्याज में दे रहा है, उन्हें नहीं पता है ब्याज क्या है क्या नहीं है, पर जमींदार को पता है। और जमींदार उनके ऊपर जो पैसा है वो बहुत हाई लेवल पे इम्पोज कर रहा है, उनको दस परसेंट का बता करके पंद्रह परसेंट का ब्याज वसूला जा रहा है। और गवर्नमेंट इसलिए खुश है क्योंकि वो देख रही है कि हंड्रेड परसेंट का टोटल रेवेन्यू आया है जिसमें एट्टी नाइन परसेंट तो गवर्नमेंट ने ले ही लिया है, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए तो अंग्रेज़ों की ये शुरू से ही रणनीति रही है आपस में लड़ाने भिड़ाने वाली। जब ज़मींदार जो है वो फार्मर को पैसा देगा, लोन देगा, और बाद में वो फार्मर जब उसको वापस नहीं कर पाएगा तो ज़मींदार उसका खेत रख लेगा, तो दोनों में आपस में मतभेद होगा ही होगा, ठीक है ना। आगे बढ़ेंगे तो दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि landlord of an area and he had to pay a fixed sum of land revenue to the state which he collected from the peasant. जो लैंड रेवेन्यू है वो फिक्स्ड है कि इनको 89% ही देना है। अब चाहे टोटल रेवेन्यू 100% आया हो या फिर टोटल रेवेन्यू 10% आया हो, जमींदार को फिक्स्ड अमाउंट ही पहुंचाना है अपने मालिक के पास, गवर्नमेंट के पास, ठीक है। तो ये है दोस्तों आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को Permanent settlement पसंद आया होगा। आप जैसा कि हमने आपसे कहा था कि हम आपसे दो क्वेश्चन करेंगे, तो दो क्वेश्चन मेरे यही हैं जिसमें पूरा का पूरा Permanent settlement है। क्वेश्चन नंबर वन बहुत ध्यान से सुनिए, Permanent settlement को दूसरे किस नाम से जानते हैं? Question number two, permanent settlement में लैंड रेवेन्यू कौन कलेक्ट करता है? फ्रेंड्स इससे ज़्यादा Permanent settlement कुछ भी नहीं है। अगर आप क्लास के क्लास के लेवल से देख रहे हैं तो भी आपके लिए Permanent settlement इतना ही है। अन्य आप किसी यूपीएससी को छोड़कर अगर आप किसी अन्य एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी Permanent settlement आपके लिए इतना ही है। अगर वीडियो को अच्छा लगा है अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। आपके लाइक करने से यूट्यूब हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करता है, हमारी मेहनत भी सफल होती है। आपके दोस्त जिनको ना समझ में आ रहा हो या आपको लगता है कि चैनल अच्छा है और लोगों के पास पहुंचना चाहिए तो प्लीज़ एक शेयर कर दीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, because all I want is your support guys. Thank you, thank you very much.